हाँ तो बेटा आज के अपन टॉपिक में देखने जा रहे हैं photochemical laws. क्या होता है, दो लॉज हैं यहाँ पर फोटोकेमिकल, एक तो growths dropper law और एक है आपका stork einstein law. ठीक है, growths dropper law ने क्या बोला है बेटा कि according to this law photochemical changes के लिए सिस्टम पर जो इरेडिएट होने वाली लाइट है उसकी ओनली एब्जॉर्प्शन एनर्जी ही रिस्पॉन्सिबल होती है, इसमें रिफ्लेक्टेड और ट्रांसमिटेड एनर्जी का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होता। ठीक है, तो देखो कोई भी चीज़ होती है, कोई भी सिस्टम होती है, ठीक है, अब इसमें अगर मैं कोई लाइट को छोड़ूंगा, अगर कोई मैं लाइट है इसको मैं इरेडिएट करूँगा, तो लाइट जो इरेडिएट करूँगा इसमें क्या क्या कंडीशन होती है, मैक्सिमम लाइट्स तो क्या हो जाती है बेटा, एब्जॉर्ब हो जाती है। मैक्सिमम लाइट्स तो क्या होती है अपनी, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, मैक्सिमम लाइट जो होती है बेटा आपकी एब्जॉर्ब हो जाती है। क्या हो जाती है, एब्जॉर्ब हो जाती है। ये क्या डाल रहा हूँ मैं यहाँ पर, लाइट डाल रहा हूँ, तो मैक्सिमम लाइट तो एब्जॉर्ब हो जाती है और कुछ लाइट यानी कि कुछ लाइट क्या हो जाती है, रिफ्लेक्टेड हो जाती है, सम लाइट रिफ्लेक्टेड। ठीक है, तो कुछ लाइट क्या हो जाती है, रिफ्लेक्टेड हो जाती है। तो अब जब इस सिस्टम पे मैंने लाइट डाली तो इसमें फोटोकेमिकल चेंजेस होंगे, तो इन फोटोकेमिकल चेंजेस के लिए कौन एब्जॉर्ब होगा, कौन जिम्मेदार होगा, वही तो जिम्मेदार होगा ना जो एब्जॉर्ब, जो लाइट है एब्जॉर्ब हुई है। वह रिफ्लेक्टेड लाइट है और लाइट है और ट्रांसमिटेड लाइट है तो ना एब्जॉर्ब होंगी। तो बस यही चीज़ यहाँ पे लिखा है कि according this law photochemical changes के लिए सिस्टम पर जो रेडिएट होने वाली जो लाइट है उनमें केवल एब्जॉर्प्शन वाली जो है, एब्जॉर्प्शन एनर्जी क्या है, रिस्पॉन्सिबल है, रिफ्लेक्टेड वाली कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है। इसलिए यहाँ पर लिखा भी है कि I O is equals to I A, A मतलब एब्जॉर्प्शन एंड एब्जॉर्प्शन इंटेंसिटी है, आई यानी कि ट्रांसमिटेड है, और I R, R मतलब रिफ्लेक्टेड है। अब रिफ्लेक्टेड मैंने क्या बोला, कुछ लाइटें रिफ्लेक्टेड होती है, दो से चार परसेंट रिफ्लेक्टेड होती है, तो उनको अपन कंसिडर नहीं करते। तो आई ओ is equals to क्या हो जाएगा, I A plus I T, इसको अपन कंसिडर नहीं करके चल रहे। तो यहाँ से आई ए यानी कि एब्जॉर्प्शन एनर्जी, एब्जॉर्प्शन इंटेंसिटी क्या होगी, I A is equals to I naught minus I T, ये हो गई अपने पास। तो बस ये अपने पास निकल के आ गया, इतना सा आपका लॉ है। लिमिटेशंस क्या है, लिमिटेशंस ये है कि बेटा ये लॉ जो होता है वो प्राइमरी प्रोसेस को ही एक्सप्लेन करता है। प्राइमरी प्रोसेस क्या होती है, प्राइमरी प्रोसेस ये होती है कि जैसे सिस्टम है तो इस सिस्टम पे अपन ने लाइट डाली, तो लाइट डाली तो इसके जो मॉलिक्यूल है, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल क्यों बोला, क्योंकि ये लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे और प्रोडक्ट में चेंज हो जाएंगे, ये इनका पहला काम हो गया। रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है जो लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे और प्रोडक्ट में चेंज हो जाएंगे, यही प्रोसेस क्या है आपकी, प्राइमरी प्रोसेस है। तो ये लॉ प्राइमरी प्रोसेस को एक्सप्लेन करता है जिसमें रिएक्टेंट मॉलिक्यूल फोटोन के एब्जॉर्ब करता है, लाइट हो, फोटोन हो, बीम हो, ठीक है, तो उनको क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। लेकिन रिएक्शंस में सेकंड प्रोसेस भी होती है, सेकेंडरी क्या होती है कि साहब, सेकेंडरी प्रोसेस क्या होती है कि जो एक्साइटेड मॉलिक्यूल है, यानी कि वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल जिन्होंने लाइट को एब्जॉर्ब किया, एब्जॉर्ब करके एक्साइटेड स्टेट में जाएंगे प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए, ये बात होगी।
तो वो जो एक्साइटेड मॉलिक्यूल है जो लाइट को एब्जॉर्ब कर चुके हैं वो क्या करते हैं, अपनी एक्स्ट्रा एनर्जी को फिर से रिलीज कर देते हैं और वापस से उसी स्टेज में आ जाते हैं जिस स्टेज में है, अपनी वापस से ग्राउंड स्टेज में आ जाते हैं, मूल स्टेज में आ जाते हैं। तो ये होती है सेकेंडरी प्रोसेस। लेकिन इस सेकेंडरी प्रोसेस के बारे में ग्रोथस ड्रॉप लॉ या photochemical laws के अंदर डिस्कस नहीं किया गया है, केवल प्राइमरी प्रोसेस को ही कंसिडर करके ले गए हैं कि कोई भी सिस्टम है उस पर लाइट डालेंगे तो उसमें रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है वो एक्टिवेट होंगे, एक्टिवेट होकर के कहाँ चल जाएंगे, अपने प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे। ये प्राइमरी प्रोसेस है। बात आई समझ में? ये आपका है। दूसरा stork einstein law की अगर मैं बात करूँ तो according to this law photochemical reaction जो होती है, इस photochemical रिएक्शंस में एवरी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल एक फोटोन का एब्जॉर्प्शन करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। वही गिनी चुनी लाइन है, कोई भी सिस्टम है, कोई भी सिस्टम है, उस सिस्टम में जो आपके रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है वो लाइट को, फोटोन को, बीम को, जो भी है उसको एब्जॉर्ब करेंगे, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है, ठीक है, उन्होंने क्या एब्जॉर्ब किया बेटा, फोटोन एब्जॉर्ब किया, तो कितने फोटोन एब्जॉर्ब किए, यानी कि नंबर ऑफ एब्जॉर्ब फोटोन। तो यही लिख रखा है कि प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने वाले रिएक्टेंट के नंबर, यानी कि कितने रिएक्टेंट ने प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुए हैं और उनने कितने फोटोन को एब्जॉर्ब किया है, उनके नंबर का रेशो हमेशा वन बाई वन ही रहता है, हमेशा वन बाई वन रहता है, इक्वल रहता है। यानी कि जितने जितने रिएक्टेंट कन्वर्ट हुए प्रोडक्ट में उनके नंबर और उन रिएक्टेंट्स ने कितने फोटोन एब्जॉर्ब किए उनके नंबर हमेशा सेम रहते हैं, उनका रेशो वन बाई वन रहता है। ऐसे ही इनको आइंस्टीन आइंस्टीन एनर्जी की इक्वेशन में देखा था। क्या होती है Einstein energy equation? E is equal to N H mu. अब म्यू को तो अपन पता है सी वाई लैम्डा होता है, तो इसलिए E is equal to N H, तो एन एच है ही है, और म्यू क्या होता है सी वाई लैम्डा, तो सी वाई लैम्डा रख दिया। इसकी वैल्यू निकालेंगे आइंस्टीन एनर्जी की, तो वैल्यू रख देंगे। एन क्या होती है एवोगैड्रो नंबर, एच क्या होती है प्लांक कांस्टेंट, और सी क्या होती है कंसंट्रेशन। तो आप क्या कर दोगे, इन सारी की वैल्यू लिख दोगे और ये लास्ट में आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है बात? लिमिटेशन क्या है? वही लिमिटेशन कि प्राइमरी प्रोसेस को कंसिडर करके चल रहे हैं, सेकेंडरी प्रोसेस को नहीं कर रहे। सेकेंडरी प्रोसेस में क्या होता है कि वही एक्साइटेड मॉलिक्यूल जो है रिएक्टेंट, जो ये एक्साइटेड रिएक्टेंट जो है सिस्टम का एक्साइटेड मॉलिक्यूल है, वो अपनी चेन रिएक्शन चालू कर देता है इसमें, और उस चेन रिएक्शन की हेल्प से अपनी एक्स्ट्रा एनर्जी को क्या कर देता है, रिलीज कर देता है, और रिलीज करके फिर से अपनी ग्राउंड स्टेट में मूल अवस्था में लौट कर आ जाता है। ठीक है बेटा, क्लियर है। ये अपने photochemical laws थे, दो ही लॉ है अपने फोटोकेमिकल के लिए। ठीक है, M.Sc 3rd sem का टॉपिक है ये, और इनऑर्गेनिक का है स्पेशलाइजेशन। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो में बने रहने के लिए। ठीक है, चाहे वीडियो को लाइक जरूर करके जाए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाए, शेयर कर दे। यहाँ पर आपको हिंदी इंग्लिश बोले तो hinglish Hindi English mix आपको यहाँ पर नोट्स मिलता है प्रॉपर तरीके से, कोई इसमें समस्या नहीं है, कोई भी ऐसी मैंने यहाँ पर टफ लैंग्वेज नहीं लिखी है, ठीक है। सारी की सारी मेरी ही लैंग्वेज में मैंने लिखा है, एकदम अच्छे से मैं अरेंज करके आपको नोट्स भी यहाँ पर प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियोज़ को शेयर कीजिए और इस वीडियोज़ का लाभ उठाइए, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you so much.